इन कि आप कुरुषी पर विराजेंगे आप मोहन भागवच जी है राष्टरी स्वायम से वके अभी संग प्रमूख है मारथ इदर इदर इस एक आशन भी इस पर विछाग जागे है इस तो आप विराज़ विश्चागे है कि अधिए हैं पैना जो लाद हो देदिए हैं आप बिराज माला ऐसे रहने देजिए हम अपनी श्रुजी को प्राइब और किसी को कुरुशी के और शक्ता तो मंगा लिए अगर जमीन में बैठने महाराज जी बस दर्शन करने थे आपकी बात वीडियो पर सुनी तो लगा एक बार देख लेना चाहिए चाह मिटी चिंता गई मिनुवा बेपरवाह इसे लोग कम देखने पर देखने पर देखने अपने लोगों का जन्म जो भगवान ने देया है ना यह शिर्फ शेवा के लिए देया है बेवहार की शेवा और अध्यात्म की शेवा यह दोनों शेवाएं अतियन्यवारे हैं केवल बेवहार की शेवा ही होती रहे हम अपने भारतवार्शियों को अगर परम सुखी करना चाहते हैं तो केवल वस्तू और बेवस्ता से नहीं कर सकते उनका बौधिक इस्तर सुधरना चाहिए आज हमारे समाज का बौधिक इस्तर गिरता चला जा रहा है बहुत चिंता का विशह हम सुविधाएं दे बौधिक शामागर्या देदेंगे लेकिन उनके ह्रदय की जो मलिंता एक जो हिंशात्मक बृत्ती है जो अपवित्र बुद्धि यह जब तक ठीक नहीं होगी तब तक हमारा देश धार्मिक देश है हमारे यहां धर्म की प्रधानता है तो इसी बात को बारबार हम सबसे निवेदन करते हैं कि यह जो हमारी नई पीड़ी है इसी से हमारे राष्ट की रक्षा करने वाले प्रगट होते हैं जो विद्यार्थी जन है उन्हें में कोई अब हमारी शिक्षा केवल आधनिक्ता का सुरूप लेती जाए और व्यविशार प्रवत्ती व्यशन प्रवत्ती हिंसा प्रवत्ती यह नई पीड़ी में देखकर बहुत असंतो शरदय में होता है इसलिए कितनी भी सरीर में पिड़ा हो हम प्रयास करते हैं जितने से जितने सामने हमारे भगवत सुरूप जन आते हैं पहले बुद्धि शुद्ध होनी चाहिए अविनासी जीव कभी भोग विलास में तरप्त हो ही नहीं सकता हम अगर अपने राष्ट की विसेश सेवा तो हमारे धर्म का परिचे जिसा आप लोग आप जन करते हैं धर्म का हमारा क्या शुरूप है हमारे जीवन का लक्ष क्या है हमें जितना राम जी प्री है कृष्ण जी प्री है उतने भारत देश हमारे ले प्री है जैसे रामभक्त, कृष्णभक्त, वैसे हमारे भारत देश का हर जन जन, हमारा आदर्णी और पूजनी, पर अब जो मानसिक्ताएं बन रही हैं, वो हमारे धर्म और हमारे देश के लिए लाबदायक नहीं होगा। व्यशन का इतना बढ़ता सुरूप, व्यविचार का इतना बढ़ता सुरूप, हिंसा का इतना बढ़ता सुरूप, ये बहुत ही बिपत्ती जनक है। अगर ये बढ़ता रहा, तो हम बिविद प्रकार के शुक्ष विधाय देने पर भी अपने देश वासियों को शुक ही नह लेकिन हमारा विचार और विचार हमारा गंदा हो रहा है बस हमारा उद्देश से यही है कि हमारे देश्वासियों का विचार शुद्ध होना चाहिए अगर विचार शुद्ध है तो राष्ट प्रियता जन सेवा समाज सेवा यह सब स्वभाविक होने लगेगा और विचार तो शुविधाएं बहुत हैं उनका दुर्पयोग हो रहा है तो बस आप सबसे बड़े-बड़े जो देश्टाजन हैं जो बड़े-बड़े धर्म की रक्षा के लिए भगवान ने जिनको भेजा है उन सबसे यही प्रार्थना है कि सब विवस्था करते हुए हमारे अध्यात्म को समझे बिना अध्यात्म को समझे दुख शुख की समानता बिना किये परमशुख का अनुबव होई नहीं सकता इस माया कृत भोग पदार्थों को भगवान ने दुख योनया कहा है मानों एक बोर्ड लगा दिया दुखालेम अशाश्वतम और हम सब यही चा तो आनंद की उमिगन हो जाएगी बहुत सुंदर मानो जीवन का स्वरूप है जिसे देव दुरलब कहा गया दुरलबो मानुशों देव लेकिन क्या दुरलबता सब दिस पर सुरूप रसगंद इनी विशय के भोगने की या इनी सुविदाओं के लिए दुरलब कहा गया दुरलब है किसी सच्चिदानंद सुख के लिए और उस सुख को तो हम भूले हुए एकदम बहते हुए सब इस पर सुरूप रसगंद के प्रवाह में चले जा रहे हैं और इसी को सोभा के समझ रहे हैं कि हमें सुख प्राप्त हो रहा है नहीं हम सबसे प्रार्थना करते है कि आप अपने धर्म को समझ ये आप अपने स्वा को जहां जहां इस्थापित करते चले जा रहे हैं आप उसे गंदा करते चले जा रहे हैं मदिरा में हिंशा में दिवत कीडा में बेविचार में इसे दोश नहीं समझा जा रहा है और हमारे सास्त्र हमारा धर्म इसको कर रहें यह बड़ा चिंता का भी है हमाएं देश के लिए जो जवांक चाहिए जो भक्ति चाहिए उसमें बुद्धि और सरीरबल दोनों होना चाहिए सरीरबल छिर्ण हो रहा है क्योंकि व्यविचार प्रवत्ती में बहुत कमजोर अवस्था में जैसे गेऊं की फचल है और गलेथ में काट ली जाए तो ना दाना मिलेगा न सही भूस मिलेगा ऐसे ही बीश वर्षी की अवस्था तक ये ब्रह्मचर नष्ट कर दिया जाए तो वो ग्रहस्थ की योग में नहीं रह सकता राष्ट सेवा की क्या बात है हमारे राष्ट सेवा के लिए बहुत विशाल हरदे के आवस्यक्ता है हमारे सरीर को बहुत स्वस्थ रखने के आवस्यक्ता है तब हम समाज सेवा राष्ट सेवा तो शरीर और बुद्ध दोनों का स्वस्थ होना बहुत आवस्यक है तो सरीर को तो नष्ट किया जा रहा है विश श़िक लेह हमारा बार बार हरद है हमारे देश ने चरित्र की पूजा किए रावन किसी बात में कम नहीं था आज भी कोई स्थम्हेस का गाया जाता जाता जटा ट्लड जोल प्रीय। अईसा बल्वान जो वीशो बार जैसे जूला आराध्देव को जुलाया जाया से महादेव सहित पार्वती को बाजिवों पे जुलाया वो महा राष्ट संकट में पढ़ जाएगा अगर हमारे बच्चे विवस्थित नहीं हुए उनकी बुद्धी शुद्ध नहीं हुए उनका स्वास्त ठीक नहीं रहा कौन आगे चलकर कहें यही पीड़ी तो है ना इन्हीं में से निकलते हैं हमारे राष्ट भक्त भगवत भक्त लगेगी अगर समाच सुधार में नहीं हुई तो खास बात नहीं हुई अपना उद्धार कर लेना कोई खास बात नहीं है खास बात है अपने जीवन को सत्य और तप में तपा करके समाच को प्रदान कर देना हां बीविद प्रकार से हमारे समाच को सुप पहुंद इसी में ज्ञान प्राप्त होता है कि सव के हिर्दय मंदिर पर भगवान वासुदेव विराजमाने और यह अगर लक्ष बन गया तो संसार की शेवा करते हुए वो भगवान को प्राप्त हो जाएगा इस संसार है ने वासना वासुदेवस से वासितम भोनत्रियम शुर भूत निवासुदेव नमस्ति वही अपनी वासना इच्छा एक हम बहुट स्यमा विस्तार कर लिया है यही जनाना है कि तुम शाधारन देह नहीं हो प्यारे तुम आविनासी के बच्चा हो जो चाहो कर सकते हो पर तुमारी चाह गलत दिशा को चली गई वेशन छोड़ो बेविचार छोड़ो तो हमारी राष्ट सेवा में लगो समाज सेवा में बुड़े-बुडे माता पिता क को जवान बच्चे निकाल दे रहें क्या ग्यान हैं जिस समय हम किसी ग्यान की योग नहीं थे का अपनी रक्षा निकर उन्होंने हमारा मल्द होया आज हमें अवस्था उनकी सेवा की हमारा समाज किस तरह से गिरता जा रहा है जब बुड़े-जन मिलते ना कि हमें घर से न उसे होगा क्या जो आप देना चाहते हो बहुतों के पास है इनकी बुद्धी सुधारों इनको धर्म का ग्यान करवा हो इनको राष्ट प्रियता सिखाओ कि राष्ट के लिए कैसे प्रांट समर्पित किये जाते हैं अगर यह नहीं हुया तो सुक्स विधाओं में फिर भो आप प्रयास तो हम करेंगे निरास तो हम कभी होंगे क्योंकि जीना इसी के लिए मरना है तो इसे के साथ मरना है परंतु क्या होगा ऐसी चिंता मन में आती है कि इनके भी मन में आते हैं उनकी भी हम सब के मन में रहे ते इसका उत्तर सीधा यह है कि क्या हम स्री कृष्ण पर भरोशा नहीं करते हैं हमें जो खास बात पकड़नी है क्या हम सच्चिदानन त्रिकालग शर्वग्य जगत गुरु भगवान स्री कृष्ण के भरोशे में भी कमी है क्या अगर भरोशा द्रड़ है तो वही होगा जिसे कहा जाता परम्मंगल में परम्मंगल होगा कदम पीछे नहीं हम अध्यात्म बलको जानते हैं हम अपने शुरूप को जानते हैं इसलिए हमको यह नहीं डरना कि होगा क्या तीन प्रकार की लेला हैं भगवान की हो रही है एक स्रजन और पालन और एक संगहार जिस समय जैसा आदेश होगा हम उनके दासम वैसा ही करेंगे क्या होगा अब वही होगा जो तैयार हो जाएगा जो बहुत जोर का समालेगा आपको चिंदा नहीं करना आगे क्या होना है हां मुकम करोती वाचालं पंगुम लंग हैते किरिम यत्रपा तमहं बंदे परमानंद माधुम हमारे साथ स्रीक्रश्ण है अब वही होगा जो परमंगर होगा बस निरासा हतास उदास यह हमारे जीवन में नहीं अधिकार रखते किसी भी परिष्टिती में बिलकुल किसी भी तरह का कोई सोक नहीं किसी भी तरह कोई भै नहीं अविनासी हूं हाँ जो हमें सेवा मिली दाड़ता रहूंगा जब तक सरीर में स्वास है और जब सरीर छूटेगा तो जो म भजनानंदी लाखों का उध्धार कर सकता है तुम भजन करो अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त करो कोई चूक मत होने दो और राष्ट की सेवा करो हाँ यह राष्ट सेवा के लिए प्रांस नमर्पित यह राष्ट सेवी हैं पर यह जितेंद्री होकर बेविचारी होकर नहीं यह भोगी होकर नहीं योगी होकर के अब संकल्प बना सर्वे भवंत सुखिना सर्वे संत निरामया सर्वे भद्रान पस्यंत माकस्चित दुख भ पानी से तीनों से हमें राष्ट सेवा करने समात सेवा करने और हम निरंतर यहीं चाहेंगे कि आप जैसे सत्मार्ग में पेरित करने वाले स्वास्त रहें भगवान सदेव रक्षा करें और आप आगे बढ़ते रहें हमारे देश वासियों की हां बहुत ही किस्तर का सुधार दोनों का होता रहा है आगे बढ़ते हैं आप श्री जी का चुनरी प्रशाद लाओ और माला प्रशाद लाओ प्यारी जू का प्रशादी वस्त्र आप इसे धारन करें जी यह श्री लाडली जो महाराज का है एक माला पहना है बहुत अनन्दवार बहुत लक्तामिला बल्मिला दृटी भी जो है वो और साभोवे प्रशाद विए नखियर भी जो स्फ़ोजरे एक माला प्रशादा प्रशाद सजत् rhच जो का लेगन है यह बहुत नहですね बहुत प्रशादार प्रू yıl में खक्रशाद है बहुत वात्र बहुत की प्र। यह दो देंत्व国 है आडत्र बहुत प्रशा है बहुते है झाल झाल